नमस्कार मित्रों, मैं Dr.VedPrakash, Nawada, बिहार। आज मैं आप लोगों से बात करूँगा Dysentery पे, जिसे हिंदी में पेचिश भी बोलते हैं। जब आंव या ब्लड रक्त मिश्रित चिकना मल थोड़ी थोड़ी मात्रा में मरोड़ देते हुए, दर्द देते हुए, जलन के साथ होता है तो इसे Dysentery बोलते हैं। और यह रोग जो है अधिकांशतः वर्षा ऋतु में ज़्यादा होता है। वैसे तो गर्मी के मौसम में भी यह विशेष करके होता है और ख़ास करके तीर्थों, शिविरों या मेलों आदि या पार्टी वगैरह में भोजन करने के बाद या दूषित जल पीने के बाद यह रोग ज़्यादा होता है। यह रोग एकाएक प्रारंभ होता है और पेट के निचले हिस्से में, नाभि के निचले हिस्से में दर्द और मरोड़ के साथ दस्त शुरू हो जाते हैं, जो पतले होते हैं। लेकिन इस लॉकडाउन के अंतर्गत अगर किसी को दस्त की शिकायत हो रही हो, Dysentery की शिकायत हो रही हो, तो घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपके घर में सारी औषधियाँ पड़ी हुई हैं। और जी हाँ, मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ, आपके घर के अंदर किचन में सारी औषधि पड़ी हुई है जो कि इस लॉकडाउन में आपको काम आएगा। आइए मैं कुछ बता देता हूँ कि Dysentery में आखिर कौन सी ऐसी औषधि आपके किचन में पड़ी हुई है। इसबगोल आपके किचन में पड़ी हुई होगी तो इसबगोल का बीज एक चम्मच ले लें या इसबगोल का भूसी ले लें एक चम्मच की मात्रा में, और आधी चम्मच भुनी हुई चीनी उसमें मिला करके शरबत बना करके तीन से चार बार लें। Dysentery में काफी फायदा होगा। आपके घर में जायफल होगी, लौंग होगा, जीरा होगा और सुहागा होगा। तो ये चारों चीज, जायफल फिर से एक बार नोट कर लेंगे आप लोग, जायफल, लौंग, जीरा और सुहागा, ये चारों को सम भाग लेकर के यानी बराबर मात्रा में लेकर के कूट करके उसे चूर्ण बना लें। इसे एक एक चम्मच मट्ठे के साथ, जिसे छाछ बोलते हैं, उसके साथ तीन बार लें। आपका Dysentery उसी समय समाप्त हो जाएँगे।
अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये चारों चीज़ तो इस लॉकडाउन में अवेलेबल होगी ही नहीं। कोई बात नहीं। धनिया का चूर्ण ले लेंगे, वो किचन में है। तो तीन चम्मच धनिया का चूर्ण ले लें और बराबर मात्रा में मिश्री ले लें और पानी में घोल करके उसे पीते रहें। Dysentery उससे भी तुरंत बंद होंगे। कागज़ी नींबू जो कि सलाद के ऊपर हम लोग निचोड़ करके खाते हैं, उस नींबू का रस डाल करके फाड़ा हुआ दूध तीन तीन घंटे के अंतराल पर रोगी को दे दें, कहीं भाग दौड़ करने की नौबत ही नहीं आएगी। अगर एक भाग भुनी हुई सौंफ और एक भाग भुनी हुई सौंफ के दो भाग मिश्री को मिला करके आप पीस लेते हैं, याद रखेंगे एक भाग सौंफ लेना है और एक भाग भुनी हुई सौंफ लेना है, यानी एक भाग बिना भुना हुआ और एक भाग भुना हुआ। इस बात पर विशेष ध्यान देंगे, एक भाग भुना हुआ सौंफ लेना है और एक भाग बिना भुना हुआ सौंफ लेना है और उसके दुगना मिश्री लेना है और उसे कूट करके कूट पीस लें और एक से डेढ़ चम्मच की मात्रा में उबले हुए पानी के साथ, गरम गरम पानी के साथ पिएँ। Dysentery में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करेगा। अगर आपके घर में आलू बुखारा है, तब रोगी को खिलाएँ, उससे भी फ़ायदा करेगा। अगर आम का सीज़न है तो मीठे आम के 100 ग्राम रस में 25 ग्राम दही और 2 ग्राम अदरक का रस मिला करके रोगी को केवल तीन से चार बार दे दें, Dysentery उसी समय समाप्त हो जाएगी। अगर घर में कुछ फल वगैरह में नाशपाती है तो आप नाशपाती का सेवन कर सकते हैं, Dysentery में काफ़ी लाभ होगा। इस तरह के छोटे छोटे हमारे YouTube channel पर वीडियो जो आ रहे हैं, अगर ये आपको पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और किसी भी स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का निदान पाने के लिए सीधे हमारे व्हाट्सएप पे या कॉलिंग करके आप सीधे संपर्क करें। मुझे आपकी समस्याओं का निदान करने में काफ़ी खुशी होगी। धन्यवाद।